इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज में आप सभी का खैर मक्ताम है सभी जानते हैं कि राम अंदिर बाबरी मस्जीद का जो तनाजा रहा काफी अरसों से रहा पूरे मुलक में इसके मद्दे नजर काफी फसादाद हुए लिहाजा अदालत की जानिब से राम अंदिर के हक में फैसला दिया लेकिन इसके उपर भी किसी धर्म जात या मुसल्मानों को एतराज नहीं है लिहाजा राम मंदिर को तामीर करने के लिए पूरे मुलक पर में चंदा इखटा किया जा रहा है लिहाजा टीपू सल्तान संगरसमीती जो बलगाम शहर की तंजीम है इनका कहना है कि जिस तरह से चंदे के नाम पर दंगे का धंदा जो चलाया जा रहा है उसे कहीं तो भी रोका जाए क्योंकि वो जैन हो मनसूर हो मद्रपरदेश में मुक्तलिब जगों पर चंदे की रियाली तो निकाली जाती है पर चंदा असल मकसद नहीं होता लेकिन वहाँ पर फसाद वर्पा किया जाए और उसका सियासी मुफाथ हासिल किया जाए यही एक पहलू लेकर हिंदुतवादी तंजी में जो है यह रियाली निकाल रही है लिहादा पंदरा जनौरी को बेलगाम के अंदर मुक्तलिब तंजीमों की जानिव से यहां पर चंदे के लिए रियाली निकालने का उन्होंने ऐलान किया हुआ है लेकिन उस रियाली को लेकर यहां के अकलियती तब्गा खौबज़दा है डर के माहूल में है तो टिपु सुल्तान संगर समिती यही मेमोर्णम पेश करने के लिए मुतालबा पेश करने के लिए डिसी साहब से उन्होंने अपना मुतालबा पेश भी किया लेकिन वह यह क्यों दे रहे हैं क्यों डर के माहूल में हैं यह देखे सबसे पहले आपका खैर मकदम इस्तक्वाल बताइए कि आप जो यहां पर मेमोर्णम दिये हुए रैली को लेकर उसकी मुखालिफत तो नहीं कर रहे हैं लेकिन पुलिस की जानिप से इस पर नजरे रहे हैं को यानिक अकलियती तबके को एक ताहफूज फराम की जाए जैसा कि आप जानते हैं मुल्क भर में जो है राम मंदिर को लेकर चंदा एकटा करने का काम शुरू हो च मुख्तान के समीधान को मद्य नजर रखते हुए यहां पर जो मजभी आज़ादी दी गई है यहां पर हर मजभ को जो है चंदा एकटा करने का हक है मजदीद मंदीर चर्च बनाने का हक है लेकिन पिछले चंद दिनों में आपने देखा होगा कि मद्य पर्देश में यह र लोग भीड की शकल में बेलगाम में 15 तरीक को आते हैं बेलगाम उत्तर बेलगाम उत्तर भाग जो है एक कसीर मुसलमान अबादी वाला एरिया है यहां पर भी ऐसे वाकियात पेश होने की चांसिस हैं यह लोग नाम राम मंदीर का ले रहे हैं और चंदा एकटा करने का ना अगर इसमें कुछ गडबड होती है तो इसका जमेदार सिर्फ परशासन होगा परशासन पर उठाएंगे तारिक को जो है एक राम मंदीर डोनेशन के नाम पर जो है एक रियाली निकाली जा रही है तो रियाली निकालने के आपोज में टिपू सुल्दान संगर समिती बिल हैं कि गंगा जमना प्हिजशब हमेश्या बरकरार रहे इसके लिए जो है ये जो रियाली निकाल रहे हैं ये रियाली में जो है थोड़े आतंकी लोग व्याट में शुक्तलि अगर करेंगे तो भी पूलिस पोडेक्शन जो है पूरी पूरी तरह से माइनरेटी के प्रोपर्टी को सेकुरिटी करे बहुत बहुत शुक्रिया यह थे टिपू सुल्तान संगर समीती के कारकुनान जिनका मुतालबा है कि हमें किसी धर्मजब से कोई नफरत नहीं है या तो फिर हम मुकालिफत नहीं करते लिहाजा जिस रैली का एक शवशुबा जो शक है कि ये फसाद वर्पा कर सकते हैं लिहाजा इसे रोका जाए या तो पुलिस तहफूज में इसे जो है क्योंकि हम ये भी देखते हैं यासी साजिश नजर आ रही है लिहाजा इसे कहीं तो रोका जाए अब देखते हैं कि हुकुमत कितने संजीदगी से इन पर कारवाई करते हैं इत्याद नहीं देखने के लिए शुक्रिया अल्ला अब